हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आपको याद होगा हम लोग उस दिन यूनिट एंड डायमेंशन में आ, कुछ चीज़ें बताए थे, जैसे कि यूनिट्स क्या होता है, डायमेंशन क्या होता है, and how to find the dimensional formulas, what are the fundamental units, fundamental quantities, derived units, derived quantities. आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि what are the advantages of dimensional analysis. तो देखिए इसके तीन बेसिकली यूज हैं। फर्स्ट है वेरिफिकेशन ऑफ एन इक्वेशन, मतलब आपके सामने कोई इक्वेशन लिखी है तो वो सही है कि गलत है ये हमको चेक करना है। तो देखिए होता क्या है, dimensional formula of each term separated by plus और minus must be same in an equation. मतलब जैसे मान लो कि अगर ये लिखा हुआ है, इक्वेशन है y is equal to a plus b c plus d upon f plus g, तो देखो इसमें जितने भी टर्म हैं जो प्लस या माइनस से सेपरेटेड है, जैसे ये y है इसको आप माइनस कर लो, चलो ठीक है, तो ये इससे सेपरेटेड है, ये इससे सेपरेटेड है, तो इसका डायमेंशन फॉर्मूला इसके डायमेंशन के इक्वल होगा, इसके डायमेंशन के इक्वल होगा, इस पूरे के डायमेंशन के इक्वल होगा। तो लिखा है ना कि if y equal to a plus minus b c plus d upon f plus g is correct, then ध्यान देना dimension of y is equal to dimension formula of a is equal to dimension formula of B C is equal to dimension formula of d upon f plus g. For example मान लिया if x equals to a plus b t is a correct equation, then find units of a and b. If x is in meter and t is in seconds. तो बच्चों ये इक्वेशन दिया हुआ है हमको, x equals to a plus b t, ठीक, और इसमें बताना है कि a और b के यूनिट्स क्या होंगे और डायमेंशन फॉर्मूला क्या होंगे। तो देखो मैंने आपको अभी बताया कि अगर कोई इक्वेशन करेक्ट है तो उस केस में जितनी भी टर्म्स हैं जो प्लस या माइनस से सेपरेटेड हैं उन सब के डायमेंशन फॉर्मूला सेम होंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि dimension of x is equal to dimension of a is equal to dimension of b t. अब देखो यहाँ पे बी टी कंबाइंड एक टर्म माना जाएगा, ऐसा मत कर देना आपकी बी को अलग कर दिया और टी को अलग कर दिया। तो अच्छा डायमेंशन ऑफ एक्स क्या हुआ? अरे भाई ये डिस्टेंस है, मीटर में है, तो उसका डायमेंशन क्या हुआ? उसका डायमेंशन हो जाएगा एल। डायमेंशन ऑफ ए नहीं पता आप छोड़ दो। डायमेंशन ऑफ बी टी में देखो बी तो हमें नहीं पता बट टी तो पता है टाइम, तो टाइम को हमने क्या लिख दिया, कैपिटल टी। अब आप इनको कंपेयर कर लो, इधर देखिए आप साफ साफ दिख रहा है ए का डायमेंशन एल के इक्वल हो जाएगा, इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, metre. Similarly B T equal to L है तो B equal to L T minus one, इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, मीटर पर सेकेंड। ओके, इसको आप रिवाइज करिएगा, कोई डाउट होगा आप दोबारा फिर पूछिएगा। बच्चों सेकंड यूज आता है डायमेंशनल एनालिसिस का, second use conversion of units. अच्छा ये क्या है, इसका मतलब है कि अगर मान लीजिए कि आपके पास कोई फिजिकल क्वांटिटी है, वो किसी सिस्टम में लिखी पड़ी है, उसको मुझे किसी और सिस्टम में लिखना है तो क्या करें। एग्जाम्पल मान लिया है कि हमने बोल दिया किसी कार की स्पीड आपको किलोमीटर पर आवर में गिवन है और इसको आपको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो क्या करें। तो देखिए उसके लिए कंसेप्ट है यहां पर बच्चों, ये है कि हम लोग यहां पर क्या करते हैं, one system of units is converted into another system. Suppose कि कोई क्वांटिटी है तो उसकी जो न्यूमेरिकल वैल्यू है एन वन है, एन वन क्या है, numerical value in first system, N two numerical value in second system. Similarly the U one the units in first system and U two units in second system. तो कंसेप्ट होता है बच्चों N one U one equals to N two U two. Okay, अब जैसे एग्जांपल मैंने बताया आपको, <coughs> sorry, convert 20 kilometre per hour into metre per second. तो बच्चों ये देखो, फर्स्ट सिस्टम हो गया किलोमीटर पर आवर, दूसरा हो जाएगा मीटर पर सेकंड। तो एन वन क्या है, N one is the twenty, twenty और you one क्या हो गया, यूनिट क्या हो जाएगा फर्स्ट सिस्टम का kilometre per hour. N two second system में आपसे न्यूमेरिकल वैल्यू पूछा है तो क्वेश्चन मार्क, you to क्या हो जाएगा मीटर पर सेकंड। अब हम लोग इसको इस फॉर्मूले में यहां पुट कर देंगे नेक्स्ट पेज में। See N one U one equal to N two U two, twenty into kilometre per hour is equal to N two into metre per second. अब बच्चों एक चीज ध्यान देना, हम लोग इसको इस सिस्टम में कन्वर्ट कर देंगे या इसको इसमें कन्वर्ट कर देंगे, कोई भी कर दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो चलिए एक काम करते हैं, हम लोग किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं, kilometre per hour. As you know कि वन किलोमीटर में वन थाउजेंड मीटर होते हैं, तो मैंने यहां लिख दिया one thousand metre. One hour में थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स होते हैं, तो मैंने उसको यहां पे मेंशन कर दिया, right. N two again metre per second. अब एक चीज ध्यान से देखो, इधर भी मीटर पर सेकंड है और इधर भी मीटर पर सेकंड है। अब ये मत सोचना कि यार ये अलजेब्रा है और आपने इधर से इधर से काट दिया, काटना नहीं है बच्चों, काटना नहीं है, कंपेयर करना है।
अगर इधर की यूनिट सेम है इसके तो हम लोग इस न्यूमेरिकल वैल्यू को इक्वेट कर देंगे। Then N two equal to what, twenty into one thousand upon thirty six hundred, solve किया कितना हो गया, two hundred by thirty six, four से डिवाइड करिए, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स एंड फोर फिफ्टी जा टू हंड्रेड, सॉल्व किया five point five metre per second. इसी तरह से आपको सारे क्वेश्चन करने हैं, ठीक। Third is, third advantage is derivation of a formula. अब जैसे मान लीजिए मैंने आपसे बोल दिया कि कोई पर्टिकुलर क्वांटिटी है एक्स, एक्स जो है डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज वाई पर जेड पर डिपेंड करती है, तो बताओ उसमें क्या रिलेशन होगा। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो बच्चों ये बहुत आसान होता है, कुछ नहीं, बस हम लोग क्या करते हैं उसमें जो भी रिलेशन हो सकता है उसको हम लोग बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए इसको बस बात को मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। Let velocity of a particle depends on time t and acceleration a. Then write formula. क्या करिए बच्चों, जो डिपेंड कर रहा है, जैसे वेलोसिटी डिपेंड कर रहा है तो हम वेलोसिटी स्टार्ट करेंगे। वेलोसिटी टाइम पे डिपेंड कर रहा है, कैसे डिपेंड कर रहा है भाई नहीं पता, स्क्वायर रूट है कि स्क्वायर है कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, कुछ नहीं पता मेरे को। उसी तरह से मुझे एक्सेलरेशन के बारे में भी नहीं पता। तो हम लोग क्या करते हैं, अपनी ओर से एक अननोन पावर एज्यूम कर लेते हैं, सॉल्व करते हैं, जो आना होगा अपने आप आ जाएगा। So v is directly proportional to time t की पावर p and acceleration a की पावर q। अब बच्चों दोनों साइड हर फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन फॉर्मूले नोट करते हैं। जैसे वेलोसिटी की क्या हो जाएगा, L T minus one directly proportional to T, time का power p, acceleration L T minus two की पावर क्यू। अब देखो एल की पावर क्यू मैंने यहां लिख दिया, टी की पावर पी, टी की power minus two Q, L की पावर क्यू because L अकेला है, और टी और टी देखो दो है यहां पर, बेस सेम है, तो बच्चों जब बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाते हैं। नाउ टी की power p minus two Q. अच्छा इस साइड देखो क्या है, एल टी माइनस वन। अब मैं दोनों साइड सेम बेस की पावर को कंपेयर कर लूंगा, तो अब इधर क्या हो जाएगा, क्यू इक्वल टू वन। कैसे पता चला देखो, इधर एल की पावर क्यू है, इधर एल की पावर वन है, दिस इज वन, कुछ नहीं लिखा तो वन बोलते हैं। Then Q equal to one. Similarly P minus two Q equal to minus one. आप यहां पे क्यू की वैल्यू रख दो तो P minus two into one equal to minus one, then P equal to one. इसलिए रिलेशन क्या हुआ, v proportional to T की पावर वन ए की पावर वन, या v proportional to A T बोल दो। हाँ, अगर आप इसे हटाते हैं इस प्रोपोर्शनलिटी को तो एक कांस्टेंट आएगा के।
V equal to K A T, where K is a proportionality constant. Okay बच्चों, तो आप इसको पूरा रिवाइज कर लो, फिर मैं आपको इसके न्यूमेरिकल सेंड करता हूं और नेक्स्ट क्लास में आगे स्टार्ट करो, आगे की जो टॉपिक है वो स्टार्ट करता हूं। ओके, टेक केयर, बाय बच्चों।